नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी येटूब चैनल में दोस्तों केसे हैं आप सभी उमीद करते हैं कि भगवान महावली हनुमान जी के आशिरवात से आप बहुती अच्छे होंगे दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब स्वेम महावली हनुमान जी आपके घर आने वाले हैं जिहां दोस्तों और दोस्तों आप सभी के जीवन काल में अब बहुत ही बड़ा चमतकार होने वाला है जिहां दोस्तों हम आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि अगले पांच दिनों में मंगल गरा आप सभी के कुंडिली में बहुत ही बड़ा धूम मचाने वाला है याने कि दोस्तों, ग्रहों की बदलती चाल में अब सूभ परिवर्टन हो चुका है, सूभ योगों का निर्मान भी हो चुका है, जिनके कारण दोस्तों साक्षात महावली हनुमान जी का आजिम आशिरबाद आप सभी के उपर पढ़ने वाले हैं जिहां दोस्तों और दोस्तों आप सभी के जीवनकाल में आचानक सी वो बड़ा चमतकार होगा जो कि दोस्तों आप सभी के होस उड़ा देंगे जिहां दोस्तों यह समय से जो बड़ी खुस खबरी आपको मिलने वाली है दोस्तों अब अपने आखों पर यकीन नहीं कर पाएंगे लेकिन दोस्तों वास्तव में ये घटना जब सच हो जाएगा तो दोस्तों खुसी के आशू आप रोक भी नहीं पाएंगे जीहां दोस्तों और यह समय आपके जीवनकाल में इतनी बड़ी सफलता इतनी बड़ी कामियावी मिलने वाली हैं कि दोस्तों दुसमनों के पैरों तैले जमीन खिसक जाएगा उनके होस ओड़ जाएगे जी हाँ दोस्तों परन्तु दोस्तों आप सभी को बता दें कि यह समय आपको सबसे 6 बड़े बातों का ध्यान रखना बहुती ज़्यादा आवश्यक होंगे वरना दोस्तों आप सभी की जीवन काल में बहुती बड़ा सुख दुख में भी परिवर्तन हो सकता है इसलिए दोस्तों महाबली हनुमान जी जब आप सभी की जीवन काल में इतने बड़े सुख अफसर लेकर आने बाले हैं तो दोस्तों इन 6 बातों को आप भूल कर भी नदरांदाज मत किजिएगा क्योंकि दोस्तों ये बातें आप सभी के जीवन काल में आपको एक नया दिशा परदान करेगी सही गलत का आपको रास्ता दिखाएंगे और दोस्तों जीवन काल में हर वो सूप परस्ती बनेंगे जिनसे दोस्तों आप हमेशा काम्याब होंगे और कभी भी आपको कोई भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों आज की इस वीडियो को भूल कर भी मिशना करें और सुरू से आंत तक ध्यान से देखिएगा उसे पहले दोस्तों जो भी महावली हनुमान जी के सच्चे प्रिभागते हैं दोस्तों वीडियो को एक पेराशा लाइक जरूरी किजिएगा और दोस्तों कॉमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जैस शंकट मोचन हनुमान जी जैस सिर्राम जरूर लिखेगा दोस्तों सिराम जी का आसिम आशिरवाद आप से भी को प्राप्त होगा दुख कस्ट जितने भी पीडा है सब के सब मिट जाएंगे जहां दोस्तों, साथ ही दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नई है तो दोस्तों चैनल को भी सबस्क्राइब कर लें साथे बेल आइकन को प्रेश करके और पर स्लेट कर दें ताकि दोस्तों ऐसी महतपुन जानकारिया आप तक सबसे पहले पहुंच शकी तो आज दोस्तों बात करते हैं सुरुवात करते हैं आज की एक बहुत ही अच्छे और बहुत ही महतपुन ग्यान से जो कि दोस्तों आप सभी के जीवनकाल में उर्जा की वो किरन को जागरित करने वाली है जिनसे दोस्तों आप सभी के जीवनकाल में हमेशा सुब रास्ते ही आपको दिखेंगे कभी भी आप गलत रास्ते पर नहीं चलेंगे जिहां दोस्तों कि भगवान के पास दो सक्तिया है दोनों भगवान की है एक है माया और दूसरी है भगती जब कोई भगवान के समक्त जाता है भगवान को परणाम करता है तो वह पूछते हैं बोलो क्या चाहिए माया चाहिए या भगती भगत पूछता है महराज दोनों में अंतर क्या है भगवान बोले देखो दोना में एक ही अंतर है अगर तुम्हें नाचना है तो माया ले जाओ और अगर मुझे नाचना है तो भक्ती ले जाओ क्योंकि जिव जिसके बस में रहे उसका नाम माया और भगवान जिसके बस में हो जाए उसका नाम भक्ती भक्ती के तो भगवान के राज में तो भगवान नित्र करते हैं और भगवान के राज में समस्त संसार नाशता है जबकि भक्ति के राज में भगवान नाशते हैं जिहां दोस्तों अगर आप हमारे इन बातों से सामत हैं स्री कृष्ण जे के अच्छे ज्यान से सामत हैं तो दोस्तों बीडियो को एक प्याराशा लाइक आवस्थ कर दें और इनके लिए लेग दें जैसरी कृष्ण राधे राधे तो आए दोस्तों इसे के साथ बात करते हैं कि आने वाले इन पांच दिनों के अंदर में भगवान महावली हनुमाजी के आसिम आसिरबात से मंगल गरहर जो आप आपके जीवन काल में आपको कौन-कौन से बड़े खुश कर्बरी मिलने वाली है साति दोस्तों कौन-कौन से बड़े बदलाब होने वाले है रे महावली हनुमाजी करने वाले है बात करते हैं पूरे विस्तार से दोस्तों आज गिरिष्टी में कुछ बदलाब होगा कोई भी काम करने से पाली उसकी पूरी योजना बनाना आपको गलती से बचाएगा साथी पिछले कुछ शमय से चरही किसी समस्या का भी समधन मिलेगा गर में किसी धार में आयन भी शंभव है दोस्तों यह समय आठी उजनाओं को भली भूती करने के लिए शमय बहुती अनुकुल है यह समय धन दायक परिशतियां बन रही है साथी अपने किसी नकार्थम बातों को छोड़ने का भी संकलब करें इसे आपके सवाब में भी परिवर्तन आएगा और परिवर्जनों को भी खुशी मिलेगी साथी किसी अंजान इनसान से मुलाकात आपके भागदे समंधित कोई द्वार खोल शकती है किसी निकट समंधिका विभात थाय हो जाने जैसी सुप सुचना मिल शकती है जिसे परभूलता रहेगी कोई परवार यात्रा शम्मेलन में भी शामिल होने का निमंतरन मिलेगा वो अपने वीचारों को बहतिन तरीके से परदासित भी करेंगे इसमें गिरिश्टी में कुछ बदलाव आ रहा है खुले दिल से इस बदलाव को शिवकार करें यह आपके लिए शकारत्मक रहेगा उस्तों गिरिश्टी बहुत ही अनुकुल है मन मुताविक तरीके से कार बनेंगे दिरिनिस्षे होकर अपने परतिक कार में ध्यान दे आर्थिक दिरिश्टी से भी आज का दिन आपके लिए बेहतरिन उपलवधिया ला रहा है राशनात्मक था मन मुताविक गत्तिवेदियों में भी बेहतरिन समय बेतित होगा युआउं था विद्यार्थियों को अपने कोई दुविधा दूर होने से रात मिलेगी सिर्फ कोई भी निने लेने से पहले उचित विचार्ज विमर्श करने की आव सकता है अब अपने कार को जितने परिश्रम और मनन से करेंगे उतने ही अनुकुल परना भी हासिल होगी साथी साथ दोस्तों आपको बताने की भगवान सिर्रम का गुनवान या पूरे सापता में आपको करना है समाजिक गत्ती विदियों में भी आपका यास में बहुती ज़्यादा रूची बढ़ने वाले हैं बहुती बड़ी तरह की यह समय आपको भगवान सिर्राम के आशिर्वाद से मिलने वाले हैं। घर का इनजदी की जो समंदी हैं, उनके आगवान से सुखनामा महोल भी यह समय रहने वाला है। क्योंकि भगवान सिर्राम का आशिरवाद यह समय आप पर होंगे कि खुश खबरी आपके पूरे परिवार को खुश कर देंगे जिहां दोस्तों इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिन में कुश शाबधानिया भी देखकर चलनी होगी अपने कम्यों को पहचाने और सुधार लाने का प्रयाश करें वाउ दिन्चारिया से रहात पाने के लिए अपने मित्रों ता समंधियों के लिए भी कुश में अवस निकालें और तो दूसरों के निरने पर आमाल करने से पहले उची संच विचार जरूर कर लें वैबसा में अभी कुछ न कुछ चुनोतिया रहेगी किसी लब परवाय की वज़े से कार छेतर में काम भी गड़ सकता है इस पर आप ध्यान रखें साथी आय के साधनों में भी कुछ कमी रह सकती है लेकिन धैर रखें जल्द ही समय की चाल आपके अनुकुल होगी रिष्तिदारों के साथ किसी वात को लेकर कुछ वाद विबात की इसती बनेगी और इसका असर आपसी समंधम पर भी पड़ेगा यह समय व्यक्तिगत जीवन से जुड़े किसी वी कार में रूची ना लें अनुवी लोगों के माड़ दर्शन और सलहा की आवहलना न करें यह समय बहुती मेहनत का है किसी की सलहा आपके लिए नुकसान दायक रह सकती है बेतो रगा की अपने व्यक्तिगत कारें को दूसरों से उमीद रखने की वज़ाए खुद ही निप्टाने का प्रयास करें परन्तु इगो और अति आत्म विश्वाद जीसी कम्यों पर काबू रखना भी जरूरी है दोस्त आपके लव लग के बारे में बात करें तो घर में किसी खास व्यक्ति के आगमन से खुशी भरा माहो रहेगा ट्रैम समंदों को परवारिट सिरुकरती मिलने से विवाज समंदी योजना भी बनेगी कि स्वास्त के बारे में देखा जाए तो गले में इन्फेक्शन और भुखार जिसी इसति रह सकती है अपना इन्फुर्श सिस्टम मजबूत रखने के लिए आर्वेदी चीजों का अधिक से अधिक इस्तमाल करें दोस्तों आप बात करते आपके उपाय के बारे में तो मंगलबार के दिन हनुमान जी को पान का वीड़ा चड़ाएं जिसतों बात करते आपका भागे साली रंग और भागे साली अंक क्या है दोस्तों आपका भागे साली रंग पीला है और भागे साली अंक तीन है दोस्तो महावीर बजरंगवली का आशिरवात आप सबी को प्राप्त हो सच्चे दिलशे कमेंड बॉक्स में जै महावीर बजरंगवली जरूर लिखें और वीडियो को लाइक सेर जरूर करें धन्यवाद